हेलो free fire players, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज जैसे हमारा रैंक सीजन चेंज हुआ, नया रैंक सीजन आया rank season 21, तो उसमें कई सारे हमें नए रिवॉर्ड, थोड़े मोड़े चेंजेस और एक सबसे बड़ा चेंज देखने को मिला। सबसे बड़ा चेंज वो ये था कि हमको revival point का सिस्टम रैंक में भी डाल दिया गया है, यानी कि आप अपनी रैंक मैच में अपने टीममेट को फिर से रिवाइव कर सकते हो revival point के थ्रू, और वेंडिंग मशीन में भी आपको revivalcard मिल जाएगा। आपने जैसे ही आज का अपना पहला मैच लगाया होगा रैंक का, तो फिर आपने देखा होगा यार यहाँ पे revivalpoint दिख रहे हैं, तो आपने सोचा होगा शायद गलती से मैंने क्लासिक लगा लिया है, लेकिन ऐसी कोई भी गलती नहीं हुई आपसे। यहाँ पे रैंक में भी अब आपको रिवाइव करने का मौका मिल जाएगा आपके टीममेट को। तो अब बात करते हैं कि क्या गरेना वालों ने गलती से या फिर कोई ग्लिच है या गलती से डाल दिया हमारे गेम में, ऐसा कुछ भी नहीं है। garenafreefire ने जानबूझ के ये डाला है, उन्होंने ऑफिशियली अनाउंस किया है कि रैंक में हम revivalpoint का सिस्टम डाल रहे हैं। तो यहाँ पे गरेना वालों से कोई भी गलती नहीं हुई है, उन्होंने जानबूझ के इस चीज़ को हमारे रैंक में डाला है। अब बात करते हैं कि क्या ये चीज़ सही है, ये रिवाइव करने का जो हमारा सिस्टम है ये सही है या गलत है रैंक में। तो देखो काफ़ी हद तक ये गलत है कि क्योंकि रैंक में इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फ़न के लिए अगर ये क्लासिक में था तब तक तो ठीक था, लेकिन रैंक में अगर डाल देते हो और स्क्वाड खेलता है अगर हमारा, तो मतलब कुछ भी मतलब नहीं रह जाता इसका। शुरू में बंदे रश करेंगे, एक बंदा रिवाइव करता रहेगा, मतलब पूरे गेम में यही चलता रहेगा। तो रैंक मैच में ये बहुत ही गलत है और मुझे लगता है बहुत जल्द garenafreefire इसको हटाने भी वाली है, क्योंकि उनसे यहाँ पे बहुत बड़ी गलती हुई हो गई है और ज़्यादातर बंदे इससे नाराज़ ही है। कुछ ही बंदे इसके फेवर में लग रहे हैं कि जो इसके फेवर में बोल रहे हैं, बाकी सभी बंदे इसके अगेंस्ट ही बोल रहे हैं कि रैंक में कम से कम ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, बहुत बड़ी ज़्यादा बकचोदी है। और garenafreefire ऐसी बकचोदी क्यों करती है ये मुझे समझ में नहीं आता है। अब उनके लिए दो शब्द कमेंट में ज़रूर से लिख देना। अब देखो आप में से कुछ बंदे ऐसे होंगे जो इसके फेवर में है और वो बोल रहे होंगे कि रिवाइव करने में क्या गलत है, मतलब कि अगर आपका टीममेट फिर से रिवाइव हो जाता है तो उसमें क्या गलत है। तो अभी आप मेरा ये गेम प्ले देखना, मैं अपने बंदे को, मतलब जो मेरा साथ वाला टीममेट है अकेला ये, वैसे तो एक कट तो नेटवर्क चला गया, उसको मैं कितनी बार रिवाइव करता हूँ, मतलब मैं उसको रिवाइव करते ही रहूँगा हमेशा। और यहाँ पे कुछ ऐसी ट्रिक भी बताऊँगा आपको जिससे आप अपने टीममेट को रिवाइव कर सकते हो। और अब देखो जब तक ये चल रहा है ग्लिच या फिर जो सोच लो ये जो revivalpoint का सिस्टम, आप इसका मज़ा ले लो। आपको मैं ट्रिक बताऊंगा ऐसी तीन चार ट्रिक जिससे कि आप आराम से अपने टीममेट को रिवाइव कर पाओगे। अगर आपके पास कोई एनिमी खड़ा है तब भी आप उसके सामने रिवाइव कर लोगे अपने टीममेट को। और अगर एक बार आपके टीममेट को आप रिवाइव कर देते हो, आप एक बंदे हो और आपके अगर तीन टीममेट रिवाइव हो जाते हो और अगर आप मर भी जाते हो तो कोई दिक्कत नहीं, वो तीन टीममेट मिलकर आपको फिर से रिवाइव कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको वो तीन ट्रिक भी बताऊँगा और ये गेम प्ले भी देखना है। यहाँ पे देखो मैं अपने बंदे को कितनी बार रिवाइव करूँगा। अभी फर्स्ट देखो यहाँ पे जाके आपको सबसे पहले क्या करना है रिवाइव करने के लिए, सबसे पहले तो आपको कार्ड कार्ड इकट्ठा करना है। और कार्ड इकट्ठा करने के लिए आपको उतरना कहाँ पे है, जहाँ पे वेंडिंग मशीन हो उसके आसपास उतरना है, ताकि आप कार्ड इकट्ठे भी कर लो और उसके बाद यहाँ पे आप एक कार्ड भी खरीद लो, रिवाइवल रिवाइवल का कार्ड खरीद लो। तो अभी देखो मैंने फर्स्ट टाइम इसको revivalcard से रिवाइव कर लिया है। अभी देख सकते हो आप ये सेकंड नंबर वाला वापस रिवाइव हो चुका है। यहाँ पे मैंने कोई भी मेहनत नहीं की, ना revivalpoint पे गया ना कुछ नहीं, बस मैंने यहाँ पे उतरा था जहाँ पे लैंडिंग की थी, यहाँ आसपास से मैंने जो टोकन है वो कलेक्ट कर लिए थे और वेंडिंग मशीन में जाके revivalcard जो है वो खरीद लिया था और रिवाइव इसको कर दिया है बिना किसी रिस्क के इसको रिवाइव कर दिया। अब देखो यहाँ पे मेरे को कोई बंदा ना तो स्पोर्ट कर पाया ना कुछ डैमेज दे पाया, ना कोई मार पाया और ना आसपास कोई बंदा है। तो ये चीज़ revivalcard की जो मस्त तरीका है, आपको अगर किसी आपके टीममेट को रिवाइव करना है तो सबसे बेस्ट तरीका यही रहने वाला है, कोई भी रिस्क नहीं है। फिर से आप चार यहाँ पे कलेक्ट करके फिर से एक और revivalcard खरीद सकते हो, जैसे कि यहाँ पे मैं भी एक और revivalcard खरीदूंगा और ये revivalcard आपको फिर से काम में आ जाएगा। एक बात यहाँ पे ध्यान रखना कि आपको अगर किसी बंदे को रिवाइव करना है तो वेंडिंग मशीन के पास जाना पड़ेगा, इसलिए आप थोड़ा वेंडिंग मशीन के आसपास ही रहना। आपके आसपास हो सके तो दो तीन वेंडिंग मशीन देख लेना कि किस एरिया में ज़्यादा वेंडिंग मशीन है। देख सकते हो यहाँ पे बुल्स है और ग्रेवयार्ड पे दो वेंडिंग मशीन है, साथ में दो revivalpoint भी मिल जाते हैं यहाँ पे। तो ये जगह बहुत अच्छी है रिवाइव करने के लिए। यहाँ पे अगर आप लैंडिंग करते हो तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा रिवाइव करने के लिए अपने टीममेट्स को। और अपने टीममेट्स को थोड़ा दूर दूर भी रखना, जिससे कि आपको रिवाइव करने में आसानी हो। अगर वो बंदा मर जाता है तो आपको ये वो रिवाइव आप रिवाइव कर दोगे, और अगर आप मर जाते हो तो वो आपको रिवाइव कर देंगे, ऐसा कुछ करके हो जाएगा। अब देखो सेकंड बार भी ये वहाँ जाके वापस से मर गया। अब कितना बड़ा गधा है, वहीं पे वापस से गया और फिर मर गया। फिर भी देखो इसको, चलो इसको मैं रिवाइव कर देता हूँ, और फिर से मैंने वही कार्ड यूज़ किया और फिर से रिवाइव कर दिया। मतलब दो सेकंड भी नहीं लगे मुझे इसको रिवाइव करने में। मुझे पता था कि ये साला वहाँ जाएगा और फिर से मरेगा, और मैंने इसको फिर से रिवाइव कर दिया। आगे और देखो मैंने इसको और दूसरी ट्रिक से भी रिवाइव करूँगा, वो भी ट्रिक आपको बताऊँगा। Revival Point पर जाके आपको इसको कैसे रिवाइव करना है। अब भाई देखो जो मेरा टीममेट है ना दो नंबर, ये मानने वालों में से नहीं है, मतलब जाता है और हमेशा मार खा के ही आता है, और इसको कुछ देर नहीं होती मेरे को रिवाइव करते हुए और वापस से मर जाता है। भाई मैं इसको जानता भी नहीं हूँ, ना इसको मैं कुछ बोल रहा हूँ, फिर भी ये बार बार मरे जा रहा है और मैं इसको बार बार रिवाइव करे जा रहा हूँ। अब देखो फिर से मर चुका है, अब मैं इसको फिर से रिवाइव करूँगा, लेकिन इस बार अब मैं कार्ड का यूज़ ना करके यहाँ पर revivalpoint का यूज़ करूँगा। तो आपको इसकी ट्रिक भी बताऊँगा कि आपको revivalpoint पर कैसे रिवाइव करना है। सबसे पहले तो आसपास आप देख लेना कि कोई बंदा तो नहीं है, क्योंकि आपको अगर कोई बंदा है तो आप मर जाओगे। अब यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास ग्लूवाल भी है, आपके पास ग्लूवाल है तो बहुत अच्छी बात है, और ग्लूवाल नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप फिर भी रिवाइव कर सकते हो। इसके लिए आपके पास क्या होना चाहिए, तो आपके पास कैरेक्टर जो है क्रोनो होना चाहिए, या फिर यहाँ पे जो वुकोंग कैरेक्टर है वो होना चाहिए। इन दो कैरेक्टर कैरेक्टर में से कोई सा एक कैरेक्टर होना चाहिए। और जैसे यहाँ पे आप आते हो, अगर कोई बंदा आपको गोली मारेगा उससे पहले ही आप यहाँ पे बुश बन जाना, और वो दूर है तो आपको आराम से नहीं मार पाएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी हमको लगेगी नहीं गोली। और साथ में ग्लूवाल भी रख लेना ताकि आपको कोई डैमेज पड़े तो आप फटाक से ग्लूवाल लगा सको। अब जैसे मैंने यहाँ पे रिवाइव कर दिया अपने टीममेट को, तो दो नंबर रिवाइव हो भी चुका है, और मैं वापस यहाँ पे अंदर कवर में आ गया हूँ। और यहाँ पे कोई बंदा मुझे डैमेज दे रहा था, मैं देखता हूँ कहाँ पे वो, लेकिन मुझे नहीं दिख रहा, बहुत दूर है, मेरे पास स्कोप नहीं है क्योंकि मैं ज़्यादा लूट नहीं कर पाया हूँ। लेकिन देख सकते हो अभी मैंने इसको फिर से तीसरी बार रिवाइव कर दिया है और बिल्कुल सेफ़ हूँ मैं भी, और मेरा टीममेट भी सेफ़ है। और वापस मैं यहाँ इधर उधर जाता हूँ, ढूंढता हूँ अगर कुछ मुझे टोकन मिल जाते हैं तो अच्छी बात है। पहली ट्रिक मैंने आपको बिना ग्लूवाल वाली बता दी है, जिसमें आपके पास कैरेक्टर वुकोंग होना चाहिए या फिर क्रोनो होना चाहिए, और आप जाके वहाँ पे पहले से ही लगा लेना, और साथ ही में एनिमी का भी देख लेना आसपास की कोई एनिमी तो नहीं है। और आपके जो वुकोंग का जो टाइमिंग रहती है ना बारह सेकंड की, उतनी ही हमारे revivalpoint की टाइमिंग रहती है, इतनी देर में रिवाइव भी हो जाता है। तो लगभग बारह सेकंड आपको बस वहाँ पर बुश बन के रहना है और ऑटोमेटिकली रिवाइव हो जाएगा। कोई भी आपको टेंशन लेने वाली कोई दिक्कत नहीं, बस एनिमी थोड़ा आपसे दूर होना चाहिए ताकि उसका एम आप पे सही से ना बैठ सके।
एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपके पास ग्लू वॉल है तो सबसे पहले आप आके यहाँ पे जाके ग्लू वॉल लगा देना, ताकि आपको कोई बंदा मारे भी तो आपके पास कवर अच्छा से पहले से ही मौजूद रहे। अब देख सकते हो दूसरी ट्रिक ये है कि अगर आपके पास ग्लू वॉल भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आपको सबसे पहले जाके क्या करना है, वहाँ पर आपको जो ये वाली गाड़ी है यानी कि जो ट्रक है ये वाला, ये वाला आपको जाकर वहाँ पर Revival Point पर रख देना है, या फिर आपके पास जो जीप है वो रख देना है। बाकी जो लंबरगिनी वो और ये ना ले जाना है, क्योंकि लंबरगिनी अगर आप ले जाते हो तो लंबरगिनी थोड़ी सी उसकी हाइट कम है, लेकिन इस जीप की और उसकी ट्रक की हाइट थोड़ी ज़्यादा है, तो आपके पास अच्छा सा खासा कवर हो जाएगा और आपके पास बारह सेकंड मिल जाएंगे यहाँ पे रिवाइव देने के लिए। आपके आप इसके आसपास घूम के आराम से रिवाइव कर सकते हो। फिलहाल मैं अभी यहाँ थोड़ी सी टाइमिंग चल रही है तो मैं अभी थोड़ी देर टाइमिंग का वेट कर लेता हूँ, ताकि इसके बाद मैं यहाँ पे रिवाइव इसको अपने टीममेट को कर दूँगा। तो यहाँ पे जो ये कार है ये हमको बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो कार में आपको सिर्फ ट्रक और जो जीप है वो दोनों यूज़ करना है, फिर मॉन्स्टर ट्रक यूज़ कर लेना है, क्यों ये क्योंकि इनकी देखो यहाँ पे हाइट देखना आप, इनकी हाइट ज़्यादा है, आप आराम से बैठ के यहाँ पे कवर इनका यूज़ कर सकते हो। और अगर कोई बंदा गाड़ी फोड़ेगा भी तो उसको थोड़ा टाइम लगेगा, इतने में आप आराम से इसको रिवाइव कर दोगे। और मैंने आपको जैसे पहले ही बताया कि अगर आपके पास ग्लू वॉल है तो पहले से ही ग्लू वॉल लगा के रख लेना। यहाँ की गाड़ी की वजह से ग्लू वॉल नहीं लग पाई है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास वुकोंग भी है, मैं वुकोंग भी लगा लेता हूँ। ये कुछ ऐसी ट्रिक है जो आप यूज़ करके आराम से अपने टीममेट को बिना किसी रिस्क के रिवाइव कर सकते हो। तो आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं किसी एक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।